कहानी के शुरू में बाइक चलाती हुई लाल बालों वाली एक विच अपनी बेटी को कुछ बुरे लोगों से बचाते हुए एक ऑर्फनेज के सामने लेकर आई है। इस जगह वो बच्चे रहते हैं जिनका इस दुनिया में कोई नहीं होता। वो अपनी बेटी के पास एक लेटर छोड़ के गई थी कि वो उसे वापस ज़रूर लेने आएगी। ये बच्ची आया ऑर्फनेज के बाकी बच्चों से बिल्कुल मुख्तलिफ़ थी। वो सबको हंसा देती थी। इस तरह सब उससे खुश रहते थे। और एक दिन वो प्लान बनाती है अपने सारे के सारे दोस्तों के साथ घोस्ट बनकर, यानी भूत बनकर ऑर्फनेज से बाहर जाकर खेलने का, जिनको देखकर एक ओल्ड मैन बहुत ही ज़्यादा डर चुका था। वो अगले दिन ऑर्फनेज में आकर वहाँ की हेड लेडी को सब कुछ बता देता है। हेड लेडी काफ़ी परेशान थी ये सब कुछ सुनकर। आया ने भी उनकी सारी बातें सुन ली थी। आया अपने साथ के बाकी बच्चों को मुश्किल में नहीं डाल सकती थी। उसकी गलती से अब बाकी बच्चों को भी डांट पड़ सकती थी, इसीलिए वो हेड के पास जाकर अपनी गलती मान लेती है और उनसे कहती है कि घोस्ट बनने का यानी भूत बनने का आइडिया मेरा था। उसकी सच्चाई को देखते हुए कोई भी उसे कुछ नहीं कहता, बल्कि सब उसे प्यार करते हैं। एक दिन दो अजीब गरीब से लोग उनके ऑर्फनेज आते हैं। उन्हें किसी एक लड़की को अडॉप्ट करना था। वो लोग चूज़ करते हैं आया को। आया को वो लोग बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे। काफ़ी अजीब गरीब हरकतें थी उनकी। देखने से ही उनको लगता था कि कुछ तो गड़बड़ है उनमें। पता चला है कि उन्हें तो आया ही पसंद आई है और उन्होंने आया को ही अडॉप्ट करना है। आया उनके साथ जाना तो नहीं चाहती थी, लेकिन उसे इस ऑर्फनेज में भी और नहीं रहना था। उसे यहाँ से बाहर निकल कर भी बहुत से काम करने थे, इसीलिए वो उन दोनों के साथ जाने पर तैयार हो गई थी। अब उनका घर देखकर आया का कुछ मूड ठीक हुआ था, क्योंकि वो ये सोच रही थी कि ये घर काफ़ी पुराना है और ये दोनों भी काफ़ी बूढ़े, इनको चकमा देकर यहाँ से भागते हुए उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जहाँ वो लेडी जो कि आया को अपने घर लेकर आई थी, वो आया को इस घर में रहने के कुछ रूल बताती है, जिसमें सबसे पहला तो ये था कि आया उसके हस्बैंड के काम में कभी टांग नहीं अड़ाएगी, और दूसरा उसने ये बात बताई थी कि वो औरत असल में एक विच है और उसे आया की मदद चाहिए, जिसके बदले वो आया को मैजिक सिखाएगी। ये सुनकर तो आया जैसे खुशी से पागल होने वाली थी, वो कुछ नया सीखेगी। और अब उसने यहाँ से जाने का फैसला भी बदल लिया था तब तक के लिए जब तक वो पूरी तरह मैजिक नहीं सीख पाएगी। आया अब उस विच की असिस्टेंट बन गई थी, इसीलिए वो विच के सारे जादुई काम करती थी, जो विच दूसरे लोगों के लिए जादुई चीजें बनाने का काम करती है। सारा काम खत्म करने और खाना खाने के बाद आया जब अपने रूम में जाने लगती है तो अचानक उसकी नजर पड़ती है विच पर, जो कि अपने कमरे के अंदर जा रही थी। उसके कमरे में जाते ही उसके कमरे का दरवाजा गायब हो चुका था। बहुत अजीब और हैरानगी की बात थी। आया जल्दी से उस दरवाजे को ढूँढने की कोशिश करती है, लेकिन उसे विच और उसके हस्बैंड के कमरों का दरवाजा नहीं मिलता। इन अजीब चीजों को देखने के बाद वो पूरे घर को इन्वेस्टिगेट करने का फैसला करती है, यानी पूरे घर की छानबीन करने का फैसला करती है और देखती है कि जिन कमरों में विच और उसका हस्बैंड रहते हैं उसके दरवाजे सिर्फ वो दोनों ही खोल सकते थे। अब वो एक अजीब व गरीब दरवाजे के अंदर गई थी जिसके अंदर एक नई ही दुनिया शुरू हो गई थी। वहाँ से उसे एक रेडियो मिलता है जिसे लेकर वो अपने घर आ जाती है। अब वो कुछ सोचते हुए इस घर से बाहर जाना चाहती थी, लेकिन कोई भी दरवाज़ा, कोई भी खिड़की उसके खोलने पर नहीं खुल रही थी। इसका मतलब था कि विच ने उसे यहाँ कैद किया हुआ है। ये सोचकर वो उदास तो होती है, लेकिन खैर वो इन चीज़ों की इतनी टेंशन नहीं लेती। सुबह उठने पर वो गार्डन में काम करते हुए एक दरवाज़ा दिखती है। वो यहाँ से बाहर जाना चाहती थी, लेकिन विच आकर उसे बताती है कि वो यहाँ से भी बाहर नहीं जा सकती, क्योंकि उसके हस्बैंड के डीमंस हमेशा उसके पीछे रहते हैं, यानी आया के पीछे रहते हैं। उदास होकर वो दोबारा से घर के अंदर आ चुकी थी। कुछ वक्त गुजरता है और एक दिन वो देखती है कि विच का हस्बैंड अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करना भूल गया है। दरवाजे से झांकने पर अब आया देख रही थी कि वो आदमी अपने डीमंस को कंट्रोल कर रहा था और उनसे अपने सारे ही काम करवा रहा था। आसान लफ्जों में कहें तो वो जादू कर रहा था इन डीमंस के ज़रिए। लेकिन वो अब उस आदमी के पास भी नहीं जा सकती थी, क्योंकि ये बात तो उसे पहले ही दिन बता दी गई थी कि उसने इस आदमी को तंग नहीं करना। वो अब अपने कमरे में चली जाती है। उसके सामने था एक रेडियो जो कि वो एक अजीब से कमरे से चुरा कर लाई थी, जो कि अब चल नहीं रहा था। वो बहुत ज़्यादा बोर हो गई थी। उसे अपने ऑर्फनेज के सारे दोस्त याद आ रहे थे, पर वो उनसे मिलने जा भी नहीं सकती थी। अगली सुबह जब वो विच आया से उठपटांग काम करवाने लगती है तो आया को भी गुस्सा आ जाता है और वो उससे कहती है कि मैं तुम्हारी गुलाम तो नहीं हूँ, तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे मैजिक सिखाओगी और इसके बदले मैं तुम्हारा काम करूँगी, लेकिन उसकी यहाँ कहाँ चलने वाली थी। बहुत बहस करने के बाद भी उसे विच की बात मानकर ना चाहते हुए भी उसके सारे काम करने पड़ते हैं और वो अब गुस्से में अपने रूम में आकर उन दोनों की बुरी बुरी ड्राइंग्स बनाने लग जाती है। पर अचानक उसके कमरे की दीवार पर दो जादुई आंखें नजर आने लगती हैं। ये सब कुछ उसकी ड्राइंग बनाने की वजह से हो रहा था। अचानक ही आया के पास विच की कैट भी बोलने लगी थी। वो हैरान थी कि कैट भी बोल सकती है। कैट आया को बताती है कि तुम्हारे कमरे के पीछे असल में विच के हस्बैंड का रूम है जहाँ पर वो जादू करता है। लेकिन आया को जहाँ तक पता था इस दीवार के पीछे तो एक बाथरूम था, जिस पर वो कैट बताती है कि वो ऐसा सब कुछ अपनी जादुई ताकतों की वजह से दिखा सकता है। सब चीजें उसके लिए काफी नहीं थी। वो कैट उसे बताती है कि मुझे कुछ मैजिकल स्पेल्स भी आते हैं। ये सुनकर तो आया काफी खुश हो गई थी कि उसको ना सिर्फ कैट की शक्ल में एक दोस्त मिली थी बल्कि एक जादू सिखाने वाले भी मिल गई थी। अगले दिन सबसे पहले तो आया कैट की मदद से एक ऐसा जादुई पोशन बनाती है जिससे कि बुरी विच का जादू उसके ऊपर न चल सके। अब वो काफी थक चुकी थी और आराम करना चाहती थी, लेकिन उसे विच के काफी काम करने पड़ जाते हैं। और विच उसे बताती है कि मैं तुम्हें लाई ही यहाँ पर इसलिए हूँ कि मेरे पास काम करने के लिए ज्यादा हाथ नहीं है। उसकी मजाक में कही इस बात से आया को एक शरारत आती है और वो सोचती है कि क्यों ना इस विच को मजा चखाया जाए। वो कैट की हेल्प से एक जादुई पोशन बनाती है, साथ ही विच की जैसी दिखने वाली एक जादुई डॉल भी। वो इस डॉल और मैजिकल पोशन के जरिए विच को मजा चखाना चाहती थी, लेकिन अभी उसके जादू में एक चीज कम थी और वो थे उस विच के बाल, जो कि उसे विच की कैप से मिल जाते हैं। और आखिर वो बाल को डॉल के ऊपर बांध कर अपना जादू मुकम्मल करने में कामयाब हो जाती है, जिससे विच के सर पर एक अजीब छोटा सा हाथ आ जाता है, जो हाथ बार बार उसके नाक को दबाकर उसे तंग कर रहा था। विच को बहुत गुस्सा आता है उस पर और वो मजा चखाने के लिए उसके रूम में अपने जादू से बहुत से वर्म्स फेंक देती है। वो कैट जो कि अब आया की दोस्त बन चुकी थी, वो तो वहाँ से डर के पीछे हो जाती है, लेकिन आया को तो पता था ये वर्म्स नुकसान नहीं पहुँचाते, उसे तंग करना इतना आसान थोड़ी था, वो तो दूसरों को तंग कर सकती थी। वो इस वर्म के जरिए विच के हस्बैंड की मैजिकल दीवार को तोड़ देती है, जिससे विच के हस्बैंड को इतना गुस्सा आता है कि वो आग में जलने लगा था। विच भी इस सारी चीज को समझते हुए यहाँ पर आ चुकी थी। वो आया को डांटती है कि मैंने तुम्हें कहा भी था कि उसके किसी काम में टांग नहीं अड़ानी। सिचुएशन काफी बुरी होती जा रही थी, उसके हस्बैंड को बहुत गुस्सा आ रहा था और तभी आया उस आदमी के कमरे में एक गाने की सीडी देखती है। ये सीडी तो बचपन से उसके पास भी थी। वो ये गाना जैसे ही चलाती है तो एक मिनट के लिए छह से उस आदमी का गुस्सा ठंडा हो गया था। कमरे की आग जैसे कम हुई थी तो आया वहाँ पर तीन लोगों की तस्वीर देखती है। असल में ये विच इतने भी बुरे नहीं थे, ये विच तो अपना म्यूजिकल बैंड बनाना चाहते थे, यानी सभी लोग गाना गाना चाहते थे मिलकर, और उनके गाने तो आया को भी बहुत पसंद थे। आया को पोस्टर में लगी रेड बालों वाली लड़की भी काफी पसंद आई थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि ये लड़की उसकी मॉम ही है। आदमी को जैसे ही ये बात पता चलती है कि आया को उनका म्यूजिक पसंद है तो अब वो भी आया को पसंद करने लगा था। आया की जगह इस घर में काफी बदल चुकी थी, जहाँ पहले वो सिर्फ काम किया करती थी, अब ये दोनों लोग उसे अपनी बेटी की तरह प्यार करने लगे थे, क्योंकि उसने ही इन दोनों को यहाँ आकर खुश किया था और उन्हें हंसाया था। अब कहानी के आखिर में क्रिसमस का दिन है। उसने अपनी ऑर्फनेज की दोस्त को अपने घर मिलने के लिए बुलाया है, जहाँ उसकी फ्रेंड के साथ उसकी मॉम भी आती है उसे लेने के लिए। जैसा कहानी के शुरू में वो कहकर गई थी कि वो उसे वापस जरूर लेने आएंगी। ये मूवी तो यहाँ खत्म हो गई है, लेकिन इस मूवी से हमें सबक ये मिला है कि हमें बच्चों से कभी नफरत नहीं करनी चाहिए। ये बच्चे ही हमें हंसने के काबिल बनाते हैं और हमें नई चीजें दिखाते हैं। इसी सबक के साथ ये explanation यही खत्म हो जाती है।